नमस्कार मित्रो, मोरी एजूकेशन चनल मा अपनु स्वागे छे, आजे आपड़े टाट एक्जाम 2019 माटे, इंगलिश मेथड मा एक नवी मेथड, डायरेक्ट मेथड तरीके भणवाना छी है, रिविजन शिरीज नौपाग नंबर 25 अटलिके 25 छे, तो परीक्षा पेला एक को खत अवशिन जिर्मार जो, तो चालो शरूआत करी आजे नो टोपिक छे, डायरेक्ट मेथड, डायरेक्ट मेथड नी उत्पती यनी शरूआत, उरजीनेटेड इन फ्रांस, फ्रांस मा था याती, आश्रे उगणीशो ने एक मा, अने इंट्रोडिउस्ट बाए, इटले के एने स्वपथम उप्योग करीती, माइकल वेस्ट द्वारा, स्वपथम एने सोध करीती, त्यार बाद, अल्शो नोवन एज नेचरल मेथड, डायरेक्ट मेथड ने आपड़े, नेचरल मेथड तरीके पर्ण उलकिये छे, मोस्ट इपरड़ बावच छे, सिन्थो, MCQ मा सवाल पुचाय सके से, विज अप दे फॉलवविंग मेथड इस नेचरल मेथड, तो डायरेक्ट मेथड, तीस मेथड वस डेवलोप आप्र दे रियक्शन उफ जीटी मेथड, जीटी मेथड फोर ग्रामा ट्रांसलेशन मेथड ना रियक्शन ने कारणे, आ मेथड डेवल जर्मनी माधी लिएवा माईवा, सिद्धान तोच ये जर्मनी माता यार्थी आथा, तियर बाद, इन्दीस मेथड, लर्नर केन लॉन टार्गेट लेंग्वेज, आजी केन लॉन मदर लेंग्वेज, जैवर रिते, लर्नर चे शिखवा ओलो मात्रु बासा शिखे छे, यह में अंग्रेजी पण संखीुछ हे सकते आपड़ी करेक्टरिस्ट्ड जो आक मेथर्ड ना केरेक्टरिस्ट्रिक यह huh teh ंग्रेटर्युण ओभु चेंगी मे 그े ज spite गल्लुक माया अ हरे स्ट्थ मेथड मा हặtू word गती मेथड मान करें तुन जे कि यूच्ग कर से नलीच उनल चाहा हसा »,फाध मान कि नुच हात तुन उल ये पशन कर Anda इतले के बोलवा उपर speech उपर वधारे में वधारे भार मुखवा मा आवियो छे कि विद्यार्ती जितलू वधारे अंगरे जी बोले छे एतलू वधारे एमा इंप्रूमेंट आवे छे अन्ने maximum English सारू बोली सके छे एतले के oral work ने वधारे में वधारे भार पामावियो छे त्यार बाद it does not allow the use of mother tongue आजे छे the direct method छे direct method छे ए मधर टंग ने उपयोग करवाने अलाव करती नथी एतले के direct method मां केई पन मधर टंग नो तमें उपयोग करी सकता नथी English to English साज भणवामां आवे छे तेर बाद grammar is taught through inductive method एतले इंडक्टिवली grammar छे एंडक्टिवली भणावा मावे छे inductively इन्या आपड़े जे आगमन पदती छे इन्या आपड़े inductive method तरिकाव लखी है छे तो direct method माझे grammar शिक्कावा मावे छे इतले के सवपतम उदार्णों आपड़े छे अने त्यार बाद नियम समझावा मावे छे एतले के example two rules एतले इन्या किवा inductive method त्यार बाद main focus on listening and speaking skill वधार में वधारे focus क्या करवा माईवू छे तो के listening सामभ़ू औने बोलू जेतलू वधारे तमें अंगरे जी सामभ़ो छो एतलू वधारे तमें अंगरे जी speak एतले के बोली सको छो त्यार बाद from simple to complex एतले के सरलती जल्टी चटिल तरफ अने concrete to abstract तरफ चेती आ method छे अबे अपड़े आजे method छे direct method एना advantage क्या क्या छे एतले के merits एतले के फाइदा हो क्या क्या छे ए जोवाना छे student can learn natural way English to English student छे एक कुद्रती रीते English to English पनी सके छे direct method त्यार बाद students can understand the target language एतले के English है यह target language एतले कही है English without using mother tongue, mother tongue नो उपियोग करिया वगर परण target language छे ए सिखी सके छे target language यहां English छे त्यार बाद fluency in speech तो जे speaking skill छे एमा घणवदू improvement थाए छे अने English बोलवानी छे fluency छे एमा खुबज वधारो थाए छे ले जड़पी बोली सको छो इंग्लिस तमे नेक्स्ट grammar is taught by use not by rules grammar छे ए तमने सिखाव मा आवे छे उपियोग द्वारा जे जे नो उपियोग छे जे ग्रामर नो उपियोग इतलोच ग्रामर शिखाव मा आवे छे अने एने उपियोग वाक्य मा प्रियोग करी ने इने सिखाव मा आवे छे कोई rules regulation ना उपियोग ती सिखाव मा आवे छे जे ग्रामर ट्रेस्लेशन मेथड मा rules ने महत्वाप मा आवे लू छे विद्धे यूज ओफ टीचिंग एड्स एजुकेशन प्रोसेस बीकम इंट्रेस्टिंग अहिया डायरेक मेथड मां मैक्सिमम टीचिंग एड्स नो उपियोग करी शकाए छे कारणके दरेक वर्ड तम्हे समझावी सकता ना थी दरेक वर्ड वर्ड टू वर्ड मांटे तो ट्रांसलेशन ग्रामार ट्रांसलेशन मेथड नो उपियोग थाई छे अहिया तो सिदी सिदू टीचर से एक आखु वाक्या बोले छे अने आखु वाक्या समझावे छे अबे अमुकेवा शब्द छे एने समझावा माटे तमारे teaching aids नो for an example pictures छे प्रोजेक्टर छे फिल्मश्रिप प्रोजेक्टर छे त्यार बात ये वस्तु पोते छे for an example तमारे कोई वस्तु समझावी छे मेंगो समझावी छे तो original मेंगो जो तम्हें लएने समझावा मैक्सिमम टीचिंग aids नो उप्योग करीनेज पणावा माँ आवे छे एटला माटे आज छे education process छे एंट्रेस्टिंग बने छे ये विद्यार्तियोंने येमा रश्म दाख्वे छे त्यार बाद using use of audio visual aids एटले के जो असांबली सकाई अने जोई सकाई एवी एवा education साधनों नो प्रोसेस नो उप्योग करी सकाई छे student can express their thoughts and feelings in English विद्यार्तियों छे ए पोता ना जे विचारों छे पोता नी जे लागणियों छे जेवी रिते मात्रु भासाम रजु करी सके छे एवी जुरी ते इंगलीस माँ पन डायरेक्ट मेथड द्वारा रजु करी सके छे हवे अपने सव जानिये छी है कोई पन बावत ना फाइदा हो ए तो एना केकने के गेर फाइदा पन होए छे तो अईया पन डायरेक्ट मेथड ना डिस एडवांटेजिस क्या क्या छे ए आपने जोवानों छे एन एक्सपेंसिव मेथड अब टीचिंग आजे छे ए थोड़ी खर्चाल वधार खर्च लगारती आ मेथड छे टाइम कंजूमिंग मेथड अमा समयीनों पन गणों बदो वियाई थाई छे समयीनों पन गणों बदो उप्योग थाई छे इट केंनोट यूज प्रॉपरली इन ओडर ओडर ऑवर क्राउड़ेड क्लास अवे सामन ये ते भारत मां चे चे एए वधारे मां वधारे विद्यार्थियो परेलों क्लास होई छे एटला माटे बने चे हो के ओवर ओवर crowded class होई एमा दरेक individual विद्यार्थी उपन ध्यान आपी शकातू नथी दरेक विद्यार्थी ने speech एदलेके speak English बोलवानों मोको आपी शकातो नथी एतला माटे a main disadvantages छे त्यार्बाद cannot use of mother tongue अवे अईया तम्हें कोई प्रकारे mother tongue नो उप्योग करवानों नती तम्हें English शिको छो तो English माज सामबलवानू छे अन्ने English माज तमारे express करवानू छे speak करवानू छे यहां क्याई पन तम्हें mother tongue नो उप्योग करी सक्षो नहीं त्यार्बाद only focus on listening and speaking skills हवे यहां LSRW माँ main focus छे listening and speaking उपर है छे खास करीने maximum करणके English सामबलवानू छे अन्ने English speech करवानू से बोलवानू छे ज्यारे writing उच्छों करवानू होए छे एटले little focus on writing and reading skills त्यार्बाद lack of trained teacher in एंडिया सामनीरी ते the direct method छे इंगली सीखवा माटे suitable method छे परन्तु बने छे हो के भारत मा जे छे एवा ट्रेन धहला teacher मलता नहीं थी के maximum words यह जह सिक्सको पासे होए कोई पर सब्दने समझावा माटे एनो synonyms एनी पासे होए एडले के वोकाल्बदर इस साराम सारी होए तो यह समझावी सके छे तो थैंक्यू पर वाचिंग दिस वीडियो जो आपने वीडियो गेम होए तो लाइक कर जो शेर कर जो अपना मित्रों साथे पंड शेर कर जो अने जो सब्सक्राइब करवान नी बाकी होए चैनल ने तो सब्सक्राइब कर जो जेती तमने आवाज वीडियो नी नोटिफिकेशन मलती रहे थैंक्यू वेरे मुच